कंगनर अनौत ने किया दिपिका पाड़कोन को स्लैम कहा की बड़े घर के बच्चे पूछते हैं, माल कहा है अकाली दल के लीडर मंजंदर सिर्सा ने भी किया रियाग दिपिका पाड़कोन के ड्रॉग कनेक्शन न्यूस पर कहा की ये बश्युरुवात है सुषान सिंग राजपूत की मौत से जुड़े ड्रॉग केस में NCB की जाज जारी है और इस जाज में बॉलिवुड के कई सितारों के नाम सामने आ रही है शद्धा कपूर, रखूल प्रीट सेंग और सारा अली खान के बाद अब बॉलिवुड की टॉप आक्ट्रेस दिपिका पाड़कोन का नाम भी इस जाच में सामने आया है रिपब्लिक टीवी के अनुसार दिपिका पाड़कोन के वाटसेप चैट अब वाइरल हुई है मेरे बाद दोहराए, डिप्रेशन नशीली दवाओ के दुरुपयोग का एक परिणाम है तथा कतित हाई ससाइटी के अमेर स्टार केड जो आला दर्जे और अच्छी परवरिश होने का दावा करते है अपने मैनेजर से पूछते है, माल है क्या? बता देखे, इसके अलावा मंजंदर सिंग सिरसा ने भी किया है दिपिका पाड़कोन के ड्रग इन्वाल्मेंट वाली बात पर रियाक्ट उनके हिसाब से ये सब शुरुवात है और अब कई बड़े नाम सामने आएंगे मंजंदर सिरसा ने ट्वीट कर करन जोहर पाटी वीडियो में मौझूद सभी स्टार्स पर नशाना सा था और कहा मैं पहले दिन से ये कह रहा हूँ कि करन जोहर के वीडियो में मौझूद हर एक शक्स ट्रक्स ले रहा था मेरी शिकायत को तब सीरियस ले नहीं लिया गया इन लोगों ने पंजाब को बदनाम करने की साजिश बनाई और उससे पैसे भी बनाए तो आपको बता दे की ये कभी भी उड़ता पंजाब नहीं था बल्कि ये हमेशा से उड़ता बॉलिवुड रहा है इसके बाद एक और ट्वीट कर उन्होंने कहा दिपिका पाड़कोन बस एक शिरुवात है अब अगले एक्स्पोजर में करन जोहरा शाहित कपूर जैसे लोगों की सच्चाई सब के सामने आएगी ये सब नशेडी है और यही सच है व्ल धिपिका का नाम सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर भी फिलहाल आपका क्या कहना है कंगना और मंचंदर सिंग सिरसा के इन ट्रीट के बारे में आपकी राई इसमें बहत ज़रूरी है हमें कोमेंट कर बताना ना भूले Also do like, follow and subscribe to Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube.